चलो इसमें से कोई बताएगा कि तल क्या होता है? तल यानी बॉटम, कोई बताएगा बॉटम क्या है? देखिए आपने सुना होगा अक्सर ये इसका बॉटम है, है ना, सुना होगा ना आपने। तो चलिए ठीक है, बात करते हैं एक एक टॉपिक पे। एक होता है तल, एक होता है तलखंड। हम्म, तल और तलखंड, ध्यान देना दोनों में अंतर होता है। साथियों सबसे पहले हम तल के बारे में नहीं बल्कि तलखंड के बारे में बात करें, तब आपको बेहतर समझ में आएगा। ठीक है, अ, जैसे अगर हम बात करें, ये एक व्हाइट बोर्ड जो आप देख रहे हो, तो ये क्या एक तलखंड है। तलखंड है क्योंकि इसके निश्चित छोर हैं, यानी स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट आपको दिख रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको एक कॉपी या किताब दिखाऊं, कोई चीज, रुकना थोड़ा सा, तो उसमें देखिए एक निश्चित जगह पर वो खत्म हो रहा है, है ना। एक मिनट रुकना, मैं दिखा देता हूँ। अ, थोड़ा सा रुकना, मैं दिखाता हूँ। कहाँ गया भाई? ठीक है, आप देखो यहाँ पे, ये जैसे कॉपी है ना, इसमें अगर आप देखिए तो एक निश्चित जगह पे ये खत्म है, यानी इसकी एक लंबाई है, नहीं दिख रहा है, एक मिनट हट जा भाई। देखो इसकी एक लंबाई है, एक चौड़ाई है, निश्चित है, जो भी है इतना दूर में आपको दिख रहा है ना भाई। ये इन खान साहब को ब्लॉक करो तुम, ये तो हमारे एकदम गंध मचा दी, इन्हें ब्लॉक करो फट से। देख रहे हो ना, इसका एक निश्चित लंबाई चौड़ाई है, एरिया सब कुछ है। ये क्या है, तलखंड है एक प्रकार से हम कह सकते हैं इसे। जैसे व्हाइट बोर्ड हो गया जिसपे हम लोग लिखते हैं, ये भी क्या एक प्रकार से तलखंड है। आपके घर में दीवार है, दीवार भाई हवा में तो रुके नहीं हो आप लोग, जमीन पे टिके हो। घर होगा, कमरा होगा, हाँ? चाहे अपना होगा चाहे मम्मी पापा का होगा, किसी का भी होगा, है, चारों तरफ दीवार बनी है। दीवार क्या है, एक तलखंड कह सकते हैं, क्योंकि उसका एक अंत और स्टार्टिंग दोनों दिख रहा है। समझ रहे हो ना आप लोग। लेकिन तल क्या है, आ, भाई टॉपिक दिखाइए एक मिनट, स्क्रीन पे देखिए, ध्यान दीजिए। हम बात कर रहे हैं दो टॉपिक के बारे में, जो ऊपर लिखा है आपका ए तल और बी तलखंड। पहले समझ लीजिए फिर आप लिख भी सकते हैं, ठीक है। तलखंड मतलब बॉटम ब्लॉक, थोड़ा गंदा लिखा है लेकिन समझना। देखिए साथियों, तल जो है एक प्रकार से आप जैसे धरातल सुने हैं, धरातल, धरती का तल। अब बताइए क्या इसमें से कोई जानता है कि धरती कहाँ से शुरू हुई, कहाँ पे खत्म है?
कोई है? कोई महान आत्मा है इसमें जो देखा हो कि धरती भैया फलाने जगह शुरू हुई है, हाँ, फलाने के मेड़े जाके खत्म ही है? नहीं ना? तो आप कह सकते हैं तल का एग्जाम्पल में धरती आप समझ सकते हैं, ठीक है। यानी एक ऐसा तल जिसका मतलब तल क्या बोलेंगे इसे, एक ऐसा सरफेस, एक ऐसा आकार, इसको अगर लिखवाएं ज्यादा बेहतर रहेगा। आप केवल समझिए बातों को एग्जाम्पल से, इनको अपनी भाषा के रूप में आप लिख सकते हैं, समझ रहे हैं ना, अपनी भाषा के रूप में आप लिख सकते हैं। तो आप कुल मिला के मतलब समझ गए। अभी मैं डेफिनेशन लिखवाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। जैसे कोई भी निश्चित जिसकी स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट है, जैसे दीवार हो गया, व्हाइट बोर्ड हो गया, हाँ, आपका टेबल हो गया, मेज वगैरह हो गया, जो ये सारी चीजें क्या है, एक तलखंड का एग्जाम्पल है। क्या है, बॉटम ब्लॉक का है। लेकिन तल में जैसे धरातल, धरती का सरफेस, ठीक है। एक मिनट थोड़ा सा रुकना, हाँ ओके ओके रुकिए थोड़ा सा, एक मिनट बताइए। सुन पा रहे हैं आप लोग भाई? चलें ठीक है। अ, सेराज बहुत टाइम लेते हैं भैया, निवेदन है आपसे कि आप पहले हमें समझिए, क्लास बाद में, ठीक है, क्योंकि हमें बहुत कम लोग समझ पाते हैं। हमारा उद्देश्य ये नहीं है कि पढ़ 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 बोलते चले जाओ, किसी को पल्ले पड़े या ना पड़े। हमारी कोशिश है हर किसी को समझ में आना चाहिए। हम एक ही टॉपिक पढ़ाएंगे लेकिन हर किसी के दिमाग में घुस जाए, ठीक है। चलिए भाई, इनको भी यहाँ से विदा करिए, जबरदस्ती नहीं है, बांध के नहीं रखा जाता बाबू, ठीक है। आप जा सकते हो, बड़े प्यार से आप जाओ। हाँ चलो, जिनको पढ़ना है सीखना है सिर्फ वही रहेंगे। हाँ तो तल के बारे में मैंने बताया, टॉपिक है पहला तल, तलखंड, बिंदु और प्रतिच्छेदन बिंदु रेखा। तो सबसे पहले मैंने बताया जैसे कि आपको जैसे दीवार, व्हाइट बोर्ड वगैरह हो गया, ये सारे हैं, मतलब एक प्रकार से जिनकी क्या होती हैं, सीमाएं होती हैं, ठीक है।
कमरे की दीवार को तल कहा जा सकता है, कमरे की दीवार को तल सॉरी तलखंड कहा जा सकता है, क्योंकि उसकी सीमाएं होती हैं। ये आपका हो गया तलखंड, ठीक है। अगला जो तल वाला है, कल्पना करें, तल वाला देख लीजिए, कल्पना करें कि यदि दीवार, व्हाइट बोर्ड या मेज, इनके जो सरफेस हैं, तल हैं, उनकी कोई सीमा ना हो, हाँ, तो उसे तल कहा जा सकता है, यानी बॉटम कहा जा सकता है। वैसे ये कहीं पूछा नहीं जाएगा इस तरह से, आप समझ रहे हो ना, इस तरह से कहीं पूछा नहीं जाएगा लिखने के लिए, सिर्फ आपको समझना है। अगला पॉइंट है बिंदु। क्या है बिंदु? ये सब पॉइंट बड़े खतरनाक खतरनाक हैं, इसलिए नहीं समझ में आ रहे हैं। अगला है बिंदु। ये बिंदु मत लिखना, बिंदु किसी का नाम हो जाएगा, ठीक है, सिर्फ बिंदु लिखना है। तल में आप लिख सकते हो धरातल, एग्जाम्पल के लिए धरती, इसी में तलखंड में आप लिख सकते हो मेज, दीवाल, व्हाइट बोर्ड, हाँ, तलखंड में इसमें उदाहरण में आप लिख सकते हो, वगैरह वगैरह, जिनकी कुछ सीमाएं होती हैं। मतलब मैं स्टार्टिंग में बताया, बहुत बार नहीं बताऊंगा। चलो, बिंदु क्या होता है भाई, पॉइंट क्या होता है, इसकी कई परिभाषाएं हो सकती हैं, इसकी कई परिभाषाएं हो सकती हैं बिंदु की, पॉइंट की। सुन लीजिए, विज्ञान में देखिए, विज्ञान में वो आकृति जिसकी कोई छाया ना हो वो बिंदु कहलाती है। विज्ञान में, आप कहोगे गणित पढ़ा रहे हो तो विज्ञान की बात काहे कर रहे हो, सुन लीजिए, विज्ञान में एक ऐसा आकृति जिसकी कोई छाया ना हो। भाई अगर हम खड़े हैं, ऊपर से अगर धूप आएगी तो परछाई बनती ना, बताइए, अगर धूप में ऐसे हाथ करेंगे, इधर से सूरज जी निकले हुए हैं तो परछाई बनती है ना, छाया बनती ना। लेकिन एक पॉइंट, एक बिंदु जो है उसकी कोई छाया नहीं बनती है, ठीक है। इसकी एक परिभाषा ऐसे भी कही जा सकती है कि यदि, यदि नहीं सॉरी, एक ऐसी आकृति जिसकी कोई बीमा ना हो, यानी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई ना हो, वो बिंदु कहलाती है, ठीक है। एक ऐसी आकृति जिसकी ना तो लंबाई हो, ना चौड़ाई हो और ना ही ऊंचाई हो, वो बिंदु कहलाती है। उदाहरण, ये बिंदु यही है, फिगर यही है, कुछ लोग को तो दिखाई ना पड़ रहा होगा, ये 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 मैंने रखा ना, ये बिंदु है, पॉइंट, समझ रहे हो ना आप लोग? भाई हैदर अली समझ में आ रहा है, पंकज गौतम आ रहा है ना? तो फिर से सुन लीजिए, बिंदु क्या है? एक ऐसी आकृति जिसकी कोई बीमा नहीं होती है। बीमा मतलब जो लोग इंटर में पढ़े हैं उन्हें मालूम होगा, बीमा निकालते थे वहां पर, हाँ? लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, यानी इसमें यही सब शामिल है। बीमा का मतलब आप इतना लंबाई चौड़ाई ऊंचाई समझ लो बस। तो आप लोग क्या इनको लिखना भी चाहेंगे? सिर्फ समझ लीजिए बस, बाकी मुझे नहीं लगता कहीं ये पूछा जाएगा, लेकिन समझना जरूरी है, क्योंकि इसको समझे नहीं रहेंगे तो आगे क्वेश्चन नहीं हो पाएगा, ठीक है। अगला क्या है? प्रतिच्छेदन बिंदु। क्या है? प्रतिच्छेदन बिंदु। पहले तो सभी लोग ये बताइए, आ, आपने तल का नहीं लिखा है, तल का कहीं नहीं लिखा मतलब मैंने लिखा तो किसी का नहीं है। तल का मैंने बताया नहीं कि कमरे की वो जो सॉरी, कल्पना करें कि यदि दीवार, छत, मेज आदि की कोई सीमा ना हो, आदि की कोई सीमाएं ना हो, तो उन्हें तल कहा जा सकता है। उदाहरण के लिए धरती, पृथ्वी। ठीक है। अगला है प्रतिच्छेदन बिंदु। क्या है? प्रतिच्छेदन बिंदु। थोड़ा सा रुकना, मैं दिखाता हूँ ये भी। प्रतिच्छेदन बिंदु, इसमें एक टॉपिक और भी है इसके बाद में। हम्म, जिसे इंग्लिश में इंटरसेक्शन पॉइंट कहा जाता है। वो बिंदु जिससे होकर दो या दो से अधिक रेखाएं जाती हैं वो प्रतिच्छेदन बिंदु कहलाता है। ठीक है, प्रतिच्छेदन बिंदु यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, आप जरा ध्यान देना। प्रतिच्छेदन बिंदु एक ऐसा बिंदु जिससे होकर के दो या दो से अधिक रेखाएं जाती हैं वो क्या कहलाता है? प्रतिच्छेदन बिंदु कहलाता है। ठीक है, आ, इसका एग्जाम्पल आप देख लीजिए यहाँ पर। जैसे अगर मैंने एक लाइन ऐसे खींचा, एक ऐसे खींचा, ऐसे ऐसे, तो ये जो पॉइंट है इसका नाम अगर ओ दिया जाए तो यहाँ पर ओ क्या है? प्रतिच्छेदन बिंदु है, इंटरसेक्शन पॉइंट है। समझ रहे हो ना सभी? देखिए समझने वाली चीजें हैं, सभी को नहीं समझ में आएंगी। जो सिर्फ सीखने वाले हैं, ईमानदारी से बैठेंगे, उन्हीं को आएगा समझ में। जो सिर्फ मजा लेने के लिए आए वो नहीं पढ़ पाएंगे। और एग्जाम्पल अगर नहीं समझे रहेंगे परीक्षा में इनमें से कुछ ना कुछ जरूर आएगा। अगर पूछ लिया कि बिंदु की परिभाषा लिखिए तो वही मुंह बना दोगे ऐसे कोका कोला जैसे, हाँ? समझ रहे हो ना? इसलिए मैथ है ये, दिमाग मांगती है। कुछ लोग के पास तो बहुत दिमाग होता है लेकिन गलत दिशा में खूब प्रयोग करते हैं, सही दिशा में नहीं लगाते हैं कभी। ऐसे एक आध दो लोग हमारे भी संपर्क में। अगला है रेखा और रेखाखंड। रेखा क्या होती है आप जानते हो? हम्म भाई कितने लोग जानते हैं रेखा? हाथ उठाओ जल्दी फटाफट। हम्म? शुभम कुमार, मानव सेवा संधान बहुत दूर से दिख रहा है। बिल्कुल दिव्या जी आपने सही कहा, आ, पेंसिल से या पेन से दबाने पर जो चिन्ह अंकित हो जाता है उसे भी बिंदु कहा जाता है। बिल्कुल सही है। तो रेखा क्या होती है? देखिए दो बिंदुओं को, जैसे मैंने यहाँ पर एक बिंदु रखा, अब भाई कहाँ पे लिखूं, यहाँ दिख रहा है, ठीक है। एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये है, हाँ? दो बिंदुओं को ये मिलाने पर बनने वाली आकृति रेखा कहलाती है। आप ऐसे कह सकते हो, दो बिंदुओं को मिलाने पर बनने वाली आकृति क्या कहलाती है? रेखा कहलाती है।
अर्थात एक रेखा या सरल रेखा बिंदुओं का एक समुच्चय होता है। समझ में आया ना? तो ये आप रेखा तक समझ गए। रेखा खंड के बारे में हम बात करेंगे, लाइन सेगमेंट। हाँ, नीचे लिख दीजिए रेखा में। इसे प्रायः L M, L comma M comma N, L for lion, M for monkey, N for new, ठीक है, से प्रदर्शित किया जाता है। ये फार फार जो मैंने बताया ना, L for N for M for, ये समझने के लिए बताया, इसको लिखना नहीं है। आज की क्लास समझने के लिए ज्यादा है, लिखने के लिए कम है, क्योंकि यहाँ पर समझने वाली बातें होंगी, यहाँ पर लिखना नहीं आज ज्यादा। जो कमेंट के पीछे पड़े हैं, मैं कमेंट नहीं पढ़ने वाला हूँ, देख सबका रहा हूँ, लेकिन जो सिर्फ पढ़ने वाले हैं उन्हीं के लिए अच्छा है, ठीक है। हाँ, डीएलएड का है ये मनीष जी, मनीष पांडे बिल्कुल डीएलएड है, btc के लिए है। वैसे तो ये सबके लिए है क्योंकि कॉन्सेप्ट है इसमें। रेखाखंड क्या होता भैया? रेखाखंड जैसे मैंने अभी कहा तलखंड, हम्म, तल और खंड मतलब तलखंड, वैसे रेखा और खंड रेखाखंड, ये कहते हैं ना खंड खंड कर दिए, हाँ भाई पेन को तोड़ के दो खंड कर दिए, खंड मतलब एक प्रकार से भाग हो गया, पार्ट हो गया, समझ रहे हो ना? हाँ, आ रहा समझ में? लर्न विथ कृष्णा काहे को बे डंडा किया, बिना मतलब का दिमाग का दही बना के रखा है। ब्लॉक करो इसको फटाफट, पढ़ना लिखना है नहीं। हाँ, ये पिल्ले पिल्ले भर के आके क्लास में गंदगी मचा देते हैं, इनको पढ़ना नहीं है ना। ये हो गया, ठीक है। तो रेखाखंड क्या होता है? देखिए, अगर कोई रेखा खींचा है ऐसे, समझिए यहाँ पर कोई रेखा अगर ऐसे खींचा है, मान लेते हैं कि इसका नाम हमने एल और यम लिखा, जो भी है वन टू ऑल। अगर इसके एक भाग को काट दिया जाए, रेखा एल और यम के एक पार्ट को काट के निकाल लिया जाए, ठीक है, जैसे मान लेते हैं कि हम इसको यहां से काट दिए, यहां से, और इनके भागों के नाम ए बी लिख दिए, तो इसमें जो ए बी है वो क्या है? रेखाखंड है, लाइन सेगमेंट है। समझ में आया ना सभी को? लाइन सेगमेंट समझ में आया? हम्म? एल एम क्या है? एक रेखा है, लेकिन ए बी उसमें से काटा हुआ एक भाग है, तो ये क्या है? लाइन सेगमेंट है, रेखाखंड है। रेखा का एक पार्ट एक प्रकार से क्या होता है? रेखाखंड कहलाता है, ठीक है, समझ गए ना सभी? तो ठीक है, बस इतना ही था इस जो टॉपिक में था, बाकी आगे की बातें आपको दिखाते हैं। आगे क्या क्या है इसमें, एक मिनट रुकना।
हम्म, नेहा मिश्रा जी कुछ समझ में आ रहा है? पंकज गौतम, योगेंद्र सिंह, आ रहा है ना? चलिए अगला तस्वीर दिखाइए भाई। ये हिंदी इंग्लिश दोनों में है जो कहानी है, ध्यान से देखिए, प्यार से देखिए, मगर प्यार से मतलब बोर्ड देखिए। अगला है लाइन, यानी अभी आपने लाइन के बारे में पढ़ा, अब पढ़ेंगे टाइप ऑफ लाइंस। लाइन कितने प्रकार की होती है, क्या आपने कभी सुना है? यानी रेखाएं जो होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं? बहुत प्रकार की रेखाएं होती हैं। पहला है कर्व्ड लाइन, ठीक है, या फिर आप ऊपर हेडिंग डाल सकते हैं रेखाओं के प्रकार। समझने के लिए ये क्लास है आज, जो समझने वाले हैं उनके लिए है, और जिनको भगवान पहले से ही गदाहक बाप बना के भेजे हैं उनकी बात ही अलग है। हाँ, रेखाओं के प्रकार, यहाँ पर हम मुख्यतः छह प्रकार की रेखाओं के बारे में बात करेंगे। Six type of lines. पहला है कर्व्ड लाइन, ठीक है, कर्व्ड लाइन मतलब वक्र रेखा, ठीक है। पहला क्या है? वक्र रेखा। आपने सुना है कभी कहते हैं कर्व बनाइए? जो लोग इंटरमीडिएट में अगर मैथमेटिक्स पढ़े थे सौभाग्य से बारहवीं में, तो उन्होंने बहुत सारे कर्व बनाए होंगे। हाँ, अवकलन समाकलन अगर उन्होंने पढ़ा होगा या फिर उन्होंने अगर फिजिक्स पढ़ा होगा तो देखा होगा। तो कर्व रेखा का मतलब ये ऐसे जो टेढ़ी मेढ़ी ऐसे वैसे जाती है, जानते हो कि नहीं, ऐसे ऐसे। हाँ, ये क्या है? कर्व रेखाएं हैं। आप कहोगे ये रेखा है कि भारत का नक्शा बना रहे हो? नहीं, भारत तो बहुत बड़ा है। ये कर्व रेखा का मतलब ऐसे जो टेढ़ी मेढ़ी रेखाएं होती है, समझ रहे हो ना? आ, इसका डेफिनेशन मैं बता देता हूँ, मतलब समझाने को मैं समझा सकता हूँ, लेकिन परिभाषा आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। दो बिंदुओं को वक्र रूप में मिलाने पर जो रेखाएं बनती हैं उन्हें वक्र रेखा या कर्व रेखा कहते हैं। ये तो मैं दो तीन एग्जाम्पल बताया, इन्हें थोड़ा प्यार से भी खींचा जा सकता है, ऐसे इन्हें भी कर्व रेखा कहेंगे। हाँ, वक्र रेखाएं दो तरह की होती हैं, एक क्लोज्ड कर्व होता है, एक ओपन कर्व होता है। क्लोज्ड कर्व का मतलब वो कि रेखा जहां से शुरू हुई है वहीं पर आकर खत्म होगा। जैसे क्लोज्ड कर्व की बात करें तो ऐसे ये ये क्लोज्ड कर्व है, देखो बंद है, इसमें कोई घुस नहीं सकता अगल बगल से, समझ रहे हो ना। और ओपन कर्व की बात करें तो ऐसे, ये शुरू कहीं और से हुआ, खत्म कहीं और हुआ है, समझ रहे हो ना, शुरू कहीं और से हुआ, खत्म कहीं और हुआ है। लेकिन क्लोज्ड कर्व की बात करें तो जहां उसका स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट दोनों एक ही होता है।
कृष्णा सिंह जी आपके जैसे जिनके भी सवाल हैं, आप PVR study app download करिए और उसमें जा करके आप कोर्स को बिल्कुल अच्छी तरीके से ज्वाइन करके और पढ़ना शुरू कर दीजिए। ईमानदारी से पढ़िए भाई। देखिए मेहनत अगर आप करेंगे तो मैथमेटिक्स में हम पूरे पूर्णांक लाने की गारंटी लेते हैं डीएलएड में, 25 में 25, 100%। लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी, पढ़ना पड़ेगा, क्वेश्चन लगाने पड़ेंगे, हाँ, चैटिंग गपशप और इधर उधर की गप सप छोड़ के पढ़ाई में दिमाग लगाना पड़ेगा। बाकी वो सब छोड़ना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी करना पड़ेगा। क्यों आवाज़ आनी बंद हो गई क्या? सबको आ रही? रोशनी कुमारी कान में थोड़ा तेल और डाल लीजिए, हो सकता है मिट्टी उट्टी घुस गई हो, बंद हो गया हो, ना सुनाई पड़ रहा हो। तो वक्र रेखाएं आपने सीख लिया, समझ लिया क्या होती हैं। अगला है पैरेलल रेखाएं। तीन नंबर आप स्क्रीन पे देखिए, पैरेलल रेखाएं यानी समांतर रेखाएं क्या होती हैं। आ, समांतर का मतलब ऐसी रेखाएं जो एक दूसरे के बगल बगल चलती हैं, ऐसे बगल बगल, हाँ? छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ, बाकी लोग छोड़ देते हैं वो अलग बात है। देखो समझो कैसे मैं कहना क्या चाहता हूँ ये। इसका एग्जाम्पल सबसे अच्छा रेल की पटरी है। रेल की पटरी एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ती, जहां से शुरू होती वहां तक जाती साथ साथ। ऐसा नहीं कि वो इधर को जा रही उधर को भाग गई, एक दूसरे से बराबर दूरी पर हमेशा रहती है। समझ रहे हैं ना आप? समांतर रेखाओं का उदाहरण आप रेल की पटरी देख सकते हैं। आपके घर में अगर थोड़ा आप गरीब टाइप के हैं हम लोग जैसे, तो सीढ़ी छत पे चढ़ने के लिए लगाई जाती है, देखें कि नहीं? अरे दोनों तरफ बांस लगा होता, बीच में डंडे डंडे ऐसे लगे होते हैं, तो वो डंडे भी आपस में समांतर होते हैं। समझ रहे हैं ना? निक्की शर्मा, नेहा रावत, नेहा मिश्रा, नेहा गौतम, शुभम, ऋषि। तो समांतर रेखा भी आप समझ गए। यानी यहाँ हम कह सकते हैं कि अगर इनके नाम हम ए बी दे दें और इनका नाम हम सी डी लिख दें, तो ए बी और सी डी दोनों रेखाएं क्या हैं? समांतर हैं। क्या है ये? पैरेलल है। ठीक है। अगला सी नंबर है परपेंडिकुलर लाइंस, यानी लंब रेखाएं। भाई ये कौन सी मुसीबत का नाम है? लंब रेखाएं क्या है? इसी का जस्ट उल्टा, एक दूसरे के ऊपर पटक उठती हैं। यानी ऐसी सरल रेखाएं जो परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेदित करती हैं, अर्थात प्रतिच्छेदन बिंदु उनका मध्य समकोण होता है। यानी अगर हम बात करें ये जैसे एक रेखा ये हो गई, और एक थी इधर से गई, दोनों आपस में टकरा गई, कटाक दे, तो इस पे क्या बनेगा? इस पे 90 अंश का कोण बनेगा, इधर 90 का इधर भी बनेगा। अगर हम इसका नाम ए बी दे दें और इसका नाम सी डी, तो ये कुछ ऐसे बनेगी।
समझ रहे हैं ना आप लोग? ऐसी रेखाएं, इसको भी आप लिख सकते हैं, ऐसी सरल रेखाएं जो परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेदित करती हैं, अर्थात अर्थात प्रतिच्छेदन बिंदु पर उनके मध्य कोण होते हैं, प्रतिच्छेदन बिंदु पर उनके मध्य कोण होते हैं, वो लंब रेखाएं परपेंडिकुलर लाइंस कहलाती हैं। सभी को समझ में आ रहा है? भाई थोड़ा बहुत दिमाग में घुस रहा है कि नहीं, बुझा रहा है कि नहीं भाई? हुँ? लिखते जाइए फटाफट, लिखते जाइए भाई। कॉमेडी मौज वाले भी आए हैं कि नहीं? हम्म, समझ गए होंगे मैं जिनको बोला। नहीं है, नहीं आएंगे क्यों? चलिए, पढ़ने लिखने से कोई मतलब ही नहीं है। अगला है डी नंबर है, मतलब कुछ चीज कभी-कभी अविश्वसनीय भी हो जाता है। डी नंबर है इंटरसेक्टिंग लाइंस, यानी इंटरसेक्टिंग लाइंस मतलब ये गलत देखो लिख गया ना, प्रतिच्छेदी रेखाएं। ये जो नीचे लिखा है ई नंबर पे, उसकी हिंदी गलत है, संग्रामी नहीं वो संगामी है, ठीक है। तो डी नंबर आप देखिए, इंटरसेक्टिंग लाइंस, प्रतिच्छेदी रेखाएं। इसमें से कितने लोग हैं जो प्रतिच्छेदी रेखाएं समझते हैं, जानते हैं पहले से, कितने लोग हैं बताइए? प्रतिच्छेदी रेखाएं, देखिए रेखाएं कई तरह की होती हैं, जैसे इंसान कई तरह के होते हैं, वैसे रेखाएं भी कई तरह की होती हैं, है ना, जानते हैं आप लोग? चलिए कोशिश करिए। एक समतल में दो विभिन्न रेखाएं जो एक दूसरे को क्या करती हैं, ऐसे एक इधर को जा रही, एक इधर को जा रही, एक दूसरे को आपस में काट रही है। इनको इंग्लिश में, सॉरी मैथमेटिक्स में काटना नहीं बोलते हैं, काटना एक गड़बड़ लैंग्वेज है। प्रतिच्छेदी रे मतलब प्रतिच्छेदन करना बोलते हैं इसे, इंटरसेक्टिंग लाइन है। और ये क्या है, प्रतिच्छेदन बिंदु है, ठीक है। प्रतिच्छेदन बिंदु इसको इंग्लिश में पता नहीं क्या बोलते हैं, अजीब टाइप का, देखो कहीं मिल जाए तो मैं बता देता हूँ। हाँ, प्रतिच्छेदन बिंदु मतलब इंटरसेक्शन पॉइंट, इंटरसेक्शन पॉइंट इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंटरसेक्शन पॉइंट। और इन लाइंस को क्या बोलते हैं? इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन नहीं बोलते, इंटरसेक्टिंग लाइन बोलते हैं। हिंदी थोड़ा सही है, इंग्लिश थोड़ा गड़बड़ है, ठीक है। ये क्या है? इंटरसेक्टिंग लाइन है और ये इंटरसेक्शन पॉइंट है। समझ में आ रहा कि नहीं? अर्चना देवी नहीं मालूम है, मालूम हो जाएगा क्लास में अगर रेगुलर आएंगे तो। तो लिख लीजिए आप लोग, इनको बना लीजिए फटाफट। चलिए जल्दी बनाइए, जल्दी जल्दी से बना लीजिए। इनको समझ सकते हैं आप, इनको याद नहीं कर सकते हैं, लिख नहीं सकते हैं, ठीक है। हो गया। अगला है संगामी रेखाएं, कंकरिंग लाइंस। संगामी रेखाएं जरा ध्यान से देखना। ये भाई संगामी रेखाएं कौन से जानवर का नाम है, समझना। इसकी हिंदी थोड़ा सा गलत लिखी गई है, जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है वो संग्रामी नहीं है, संगामी है, ऐसे है संगामी। अ, भाई हिंदी तो थोड़ा लिखना सही सीख लो, नकल भले अच्छी नहीं है। रुक जाओ। संगामी रेखाएं, ये कौन सी रेखाएं हैं, इसमें से कितने लोग जानते हैं? सुभाष, मनोज, रोशनी, शिवानी ठाकुर, हाँ बताइए। संगामी रेखाएं, कंकरिंग लाइंस आप लोग जानते हैं? बोलिए। ये जैसे अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में कुछ और बताया था, प्रतिच्छेदन बिंदु बताया था ना, हम्म, बिल्कुल वैसे ही होती है। संगामी रेखाएं का मतलब बस बिल्कुल वैसे ही होता है, यानी एक ही तल पर स्थित हुए सभी रेखाएं जो एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेदन करें, समझ रहे हो ना? एक ही तल में स्थित हुए सभी रेखाएं जो एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेदन करें। जैसे अगर ये रेखा है ऐसे, ये रेखा है और ये है, ए भाई ये गलत है, ये देखो थोड़ा सा बगल से निकल गई ना, ये ज्यादा चालाक बन रही है, ये इस पे से ही होके जाना चाहिए ऐसे। ये अगर आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये थोड़ा मैं खिसका के इधर कर देता हूँ, तो ये सभी एक ही जगह इंटरसेक्ट कर रही हैं। तो जितनी रेखाएं हैं यहाँ पर, जिनके नाम कुछ भी आप लिख सकते हो, मान लो इनके यक्स वाई नाम रख दिया, अ, इनके जेड वन और जेड टू नाम रख दिया, इनके पी क्यू नाम रख दिया, तो ये सभी रेखाएं क्या हैं? संगामी रेखाएं हैं, कंकरिंग लाइंस हैं। फटाफट करिए।
पूजा गुप्ता जी देखिए नीचे नंबर चल रहा है, आप उन पे दिन में मैसेज करिए, हाँ, या कॉल करिए, नंबर नोट करके रख लीजिए। आपकी जो भी इंक्वायरी है सब बताया जाएगा। माफ़ी चाहते हैं यहाँ पर नहीं हो सकता सारी जानकारी, क्योंकि डिटेल में बताएंगे टाइम लंबा जाएगा। फटाफट लिखिए, मिटाता हूँ, चलो हो गया, ये समझ गए। अगला है तिर्यक रेखाएं, डायगोनल लाइन, आप लोगों ने सुना होगा। एफ नंबर पॉइंट, देखिए ध्यान दीजिए, एफ नंबर पॉइंट कंकरिंग के बाद में आप देखिए डायगोनल लाइन। अच्छा ये बताइए, सबको स्क्रीन तो क्लियर दिख रही ना एकदम? सभी जल्दी से बोलेंगे यस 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 यस। जिनका इंटरनेट थोड़ा धीमा होगा उन्हें थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी, इंटरनेट जिनका धीमा होगा। हुँ? अगर आपका इंटरनेट धीमा है तो क्वालिटी को ऑटोमेटिक नहीं, उसको मैनुअली कर लीजिए 420 पर या 360 पर। प्रीति, फिजा खान, शिवान, दिव्या, प्रिया, अखिलेश, ठीक है। कुछ लोग तो यहाँ फालतू टाइम बर्बाद कर रहे हैं बिना मतलब के। पढ़ वढ़ लीजिए जाके, अपना भी पढ़ लीजिए। तो ये तिर्यक रेखा भी बचा है एक। वह रेखा जो दो या दो से अधिक रेखाओं को काटे वो तिर्यक रेखा कहलाती है। वो रेखा जो दो या दो से अधिक रेखाओं को काटे वो तिर्यक रेखा कहलाती है। मतलब एक ऐसी होती है जैसे दो लोग खुशी खुशी हैं आपस में, हाँ, तो उनको उनकी खुशी बर्दाश्त नहीं होती है दोनों की, जाके बीच में खलल डाल देते हैं, कुछ वैसे होते हैं। जैसे अगर ये दो रेखाएं हैं ना, इन पे अगर एक रेखा ऐसे खींची जाए तो ये डायगोनल लाइन कहलाती है। समझ में आया ना? सरवन गोस्वामी जी बिल्कुल बहुत लकी हैं, आपका नाम बहुत अच्छा है, सरवन जो नाम है, मैंने कल भी ये बताया था ना आपको, समझ गए ना आप? तिर्यक रेखाएं, वो रेखा जो दो या दो से अधिक रेखाओं को काटती है वो क्या कहलाती है? तिर्यक रेखा कहलाती है। इसमें अगर हम बात करें, अगर इनके नाम पी और क्यू रख दें तो पी क्यू क्या है? डायगोनल लाइन है। क्या है ये? तिर्यक रेखा है। समझ रहे हैं ना आप लोग? देखिए आप लोगों से एक शिकवा शिकायत है, मैंने पहले ही कहा था ना कि दिल तो पहले से टूटा है, चटनी ना बनाओ, लेकिन आप लोग चटनी बनाने पे तुले हो। चटनी बनाने का मतलब ये है कि आप लोग क्लास शेयर नहीं करते हैं, शेयर नहीं करते हैं, छात्रों की संख्या सौ के ऊपर कभी नहीं जाती है, ये बहुत दुखद बात है, इसलिए क्लास को हम ज़्यादा बड़ी नहीं चलाएंगे।
आप लोग शर्माते हैं, हुँ? शेयर करने में शर्माते हैं। मैंने कई बार बताया कि आप लोग अपने व्हाट्सएप के ग्रुप में, चाहे वो कॉलेज का ग्रुप है, कोचिंग का है, स्कूल का है, कहीं का है, कोई गंदी चीज़ तो है नहीं, भेज दीजिए। हाँ, कोई देखे या ना देखे लेकिन भेज दीजिए, ज़बरदस्ती भेज दीजिए। हुँ? समझ रहे हैं ना? लेकिन आप लोग करते ही नहीं हैं। वो भी क्लास में हैं, अच्छी बात है। यही तो मैं कहता हूँ ना कि उनको भी क्लास में लेके आया करो, मतलब अपने उनको भाई जिनमें सही चल रहा है माहौल। बाकी तो आजकल लोग सिर्फ काम काम के होते हैं, मतलब निकला कि खिसके। अ, मिक्कू यादव गुड इवनिंग। अच्छा कर दिए आप लोग, सभी फटाफट शेयर करके आइए, नहीं तो आगे कहानी नहीं होगी, बंद। जल्दी शेयर करके आइए, अभी कोई सोया नहीं, मुझे पता है, मुझे पता है। इसमें जो जो क्लास में जुड़ा है ना, इस अवस्था वाले रात के तीन बजे सोते हैं, उसके पहले नहीं सोते। जल्दी से फटाफट सभी शेयर करके आइए, अब बीच में बोलना पड़ रहा है मुझे, नहीं तो मैं बंद कर रहा हूँ, क्योंकि अगर सौ स्टूडेंट भी नहीं है, हंड्रेड भी नहीं है, तो कोई मतलब नहीं भाई। क्यों चिल्लाऊं मैं एक घंटा? हाँ, मैं भी जाके आराम से सोऊं, जो मजा है सोने में दुनिया के नहीं किसी कोने में। तो ये टॉपिक हो गए ख़त्म। अ, अगला अगर इसमें हम टॉपिक की बात करेंगे, वैसे आज तो नहीं करेंगे क्योंकि आप लोगों ने उम्मीदें सारी तोड़ दिया है। हाँ, कुछ दिन से उम्मीदें टूट रही हैं हर दिन, तो आप लोग शेयर करते नहीं क्लास को। मैंने कई बार कोशिश किया लेकिन नहीं करते तो क्या करें। अगर अगले दिन आप लोग क्लास को शेयर किए रहेंगे और बच्चों की संख्या जुड़ेगी कल ना, तो कल हम कोण यानी एंगल, एंगल के बारे में एक एक पॉइंट बताएंगे, समझ रहे हैं ना? देखो कितना खतरनाक चीज लिखा है, प्रीतिया दौड़ शेयर करके आओ। वाह, बहुत चीज याद आ गया इससे तो भाई। तो आप लोग इसे शेयर कर, जरूर करिएगा, कल सब पढ़ाएंगे इसके आगे, ठीक है। आज की क्लास छोटी ही चलेगी क्योंकि आप लोग की इच्छा नहीं ज़्यादा पढ़ने की। हम्म, हाँ, तो कुछ क्वेश्चन पूछ लेते हैं, हमें भी अच्छा लग रहा है अकेले तन्हाई में ही बातचीत करना। चलो सुनो, तो एक क्वेश्चन बताओ छोटा सा, ये बताओ सभी ध्यान से, अगर मैंने लिखा एक सौ अस्सी अंश का कोण, तो ये क्या अधिक कोण है? बताइए, क्या ये अधिक कोण है? बोलिए हाँ, यस या नो, ये अधिक कोण है कि नहीं? अनुपम मौर्य, सबसे पहले सरवन जी बताएं भाई। सरवन जी, मैंने कहा था ना कि आपका नाम लकी है लेकिन काम आपका उतना लकी नहीं है, तो आपका तो गलत है।
जिला, यस। कुछ लोग कंफ्यूजन में जीते हैं, मैंने इसीलिए लिखा है। हाँ, ये क्या है, अधिक कोण है? नहीं, ये अधिक कोण नहीं है। आप कहोगे काहे, काहे नहीं है, अधिक कोण काहे नहीं है? इसलिए नहीं है क्योंकि जो अधिक कोण होता है वो 91 से स्टार्ट होता है और 179 तक होता है। 180 ये क्या है? स्ट्रेट, स्ट्रेट एंगल है ना। आ, हिंदी में इसे शायद रिजु कोण ऐसा कुछ बोलते हैं। रिजु कोण है ना ये, ये रिजु कोण है, अधिक कोण नहीं है। हाँ, एक महात्मा एक दिन हमसे पूछ रहे थे व्हाट्सएप पे ये बताओ गुरुजी, आ, हमारे मित्र हमें दिखा रहे थे, कह रहे थे, बोल रहे हैं गलत है, गलत है इसमें कुछ। वो कह रहे थे कि आप कहते हैं एक सौ उन्यासी अंश का कोण तो अधिक कोण है, लेकिन 180 अंश का कोण अधिक कोण नहीं है। तो उनका ये सवाल था कि 179.2 या 0.5 अगर है तो वो कौन सा कोण है? देखो भैया, यहाँ पे पीएचडी तो हम लोग कर नहीं रहे हैं, हम्म, समझ रहे हो ना। अगर इतना डीपली हम जाएंगे तो ये सब नींद में आ जाएंगे, हाँ, और हमें भी नहीं अच्छा लगेगा इसमें दिमाग पकाने में। तो ये डीएलएड वाले हैं, btc वाले हैं, BASIC_MATH पढ़ रहे हैं एक प्रकार से। आपका जितनी मतलब इतने प्रकार से औकात है यहाँ पे, क्वालिटी मतलब आपको जितना देना है उतना जरूरी है ना। आप एक नदी में प्यास लगी है आपको, आप नदी किनारे खड़े हो तो आप पूरा नदी का पानी थोड़ी पी जाओगे, मुंह फैला के वहीं घुस जाओगे। हाँ, ये मैथमेटिक्स है, इसमें बहुत कुछ है, पूरा नहीं खत्म कर सकते हो आप, आपको जितनी जरूरत है उतने लोगे आप उसमें से। हाँ, तो यहाँ पर हम लोग की इतना ही जरूरत है कि ये समझ जाएं एक एक के अंतराल पे कि 179 तक अधिक कोण है, ये अधिक कोण नहीं है। अब इसके बीच में अगर घुसोगे तो पॉइंट पॉइंट में बहुत कुछ होता है, समझ में आया ना। तो वो डीएलएड वालों के लिए, या फिर तुम कंपटीशन की भी परीक्षा दोगे तो तुम्हारे लिए जरूरी नहीं है, अभी कहीं भी ऐसा मिलता नहीं है, समझ में आया ना। तो बस ऐसे लोगों के लिए यही है हमारी तरफ से, भैया हो, हाँ, घर में जितना खाना बनता है अकेले नहीं ढकेल जाते हो, थोड़ा थोड़ा सब लोग को मिलता है ना, जितनी तुम्हारे लिए जरूरत है उतने लो बस। तो बस वैसे यहाँ पर इतना ही जरूरी है, आप लोग समझ गए ना। तो 91 से लेकर के 179 तक जो कोण होता है वो अधिक कोण होता है, 180 का जो होता है वो रिजु कोण होता है, जिसे इंग्लिश में स्ट्रेट एंगल बोलते हैं। हम्म? और जो 181 से स्टार्ट होता है वो कौन सा होता भाई? हम तो बोल रहे थे कि पढ़ाएंगे नहीं, लेकिन पढ़ाने लगे, मतलब मजा भी आने लगी। अभी तो मैंने एंगल शुरू नहीं किया, लेकिन अभी मैंने कोण पढ़ाना शुरू नहीं किया है, सिर्फ मैंने एक डेमो दिखाया है। हम्म, इसीलिए पतले हैं, सही बोला आप। 180 क्या है?
ये एक अलग दिशा में जाता है। जैसे अगर मैं इसको पढ़ाऊं, आज ही पढ़ा दूं क्या? मुझे लग रहा है कि आप लोग शेयर कर रहे हो क्या? कल पढ़ाएंगे, कल पढ़ाएंगे, एक नए मूड में अच्छा रहेगा। तो कल इसको स्टार्टिंग से पढ़ाएंगे डिटेल में। देखिए इसमें कुछ कोण होते हैं जो अद्वितीय होते हैं। अद्वितीय होते हैं मतलब जान रहे हो? अद्वितीय का मतलब जैसे अगर एक अच्छी भाषा में बोलें तो जैसे सूर्य चंद्रमा तारे, तारे नहीं सॉरी, सूर्य चंद्रमा आप मान लीजिए। हाँ, वैसे तो चांद भी अगर सूर्य भी बोलेंगे तो सूर्य भी एक प्रकार से कहना उचित नहीं होगा, क्योंकि सूर्य क्या है, एक तारा है, आपको मालूम है ना। एक अलग चीज पे बात करते हैं थोड़ा सा। आप लोग को मालूम है सूर्य भी एक तारा है। जैसे आप लोग को कहते हैं ना, तुम्हारे लिए मैं चांद तारे तोड़ लाऊंगा, तुम चलो तो मेरे साथ, लाता कोई नहीं। सूर्य इतना बड़ा क्यों दिखता है पता है? क्योंकि सूर्य जो है धरती से सबसे ज्यादा नजदीक है, इसलिए इतना बड़ा दिखता है। लेकिन चांद कोई दूसरा नहीं है, एक है, इसलिए लोग चांद के पार जाते हैं। समझ रहे हो ना? कोई कह रहा है सब झूठ। अभी बात करेंगे लास्ट में इस टॉपिक पे। आप लोगों को एक दर्द भरी प्रेम कहानी सुनाएंगे हम संडे को, दिल थाम के बैठिएगा, बांध बांध के कस के। हाँ, संडे को सुनाएंगे। हमारे एक दोस्त हैं पंकज जी, उनकी ये बिल्कुल सच्ची कहानी है और काफ़ी करीबी हमारे, तो मुझे मालूम है। मैं बहुत दिन से आपको सुनाने वाला हूँ, उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। कहते हैं ना ज़िंदगी अनुभव बहुत देती है, तो वो सिखाएंगे हम आपको, सुनाएंगे अगले संडे को, लेकिन आज नहीं। चलिए फिलहाल टॉपिक पे चलते हैं। तो हम कोण के बारे में बात कर रहे थे, हमने बोला था अद्वितीय। अद्वितीय वर्ड क्यों बोला था? हर एक वर्ड का मतलब है। देखिए एक्चुअली कोण में जो हम पढ़ते हैं, पहले जैसे पढ़ेंगे एक ये शून्य कोण, समकोण और संपूर्ण कोण और ऋजु कोण, ये अद्वितीय हैं। ये क्या है? ये अद्वितीय है। अद्वितीय का मतलब ये एक का एक ही होते हैं, बस एक का एक होते हैं। जैसे शून्य कोण की अगर बात करें तो शून्य कोण जीरो, जीरो डिग्री का कोण शून्य कोण होता है। समकोण की बात करें तो 90 डिग्री का कोण समकोण होता है। संपूर्ण कोण की बात करें तो 360 अंश का कोण संपूर्ण कोण होता है। वैसे तो संपूर्ण कोण बाद में लिखना था, ऋजु कोण पहले लिखना था, लेकिन कोई मतलब नहीं, आप समझ लीजिए। ऋजु कोण यानी स्ट्रेट एंगल की बात करें तो 180 अंश, ये अद्वितीय है, मतलब एक का एक है, डबल नहीं।
समझ में आया ना? लेकिन अगर हम न्यून कोण की बात करें या अधिक कोण की बात करें तो भैया इनके एक साथ में अधिक होते हैं, ढेर सारे होते हैं, एक प्रकार से ये बेवफा होते हैं। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, एक साथ में कई चक्कर रहते हैं इनके, बस मतलब मतलब से कहते हैं ना, वो मैंने एक दिन बताया था ना, जो लोग दिल के अच्छे होते हैं ना, दिमाग वाले ना उनसे बहुत अच्छी से खेलते हैं, इसलिए कभी दिल से अच्छे मत बनना। और अगर आप दिल से अच्छे हैं तो दिमाग वालों से दूर रहना, नहीं तो दिल से अच्छे लोगों को दिमाग वाले ना बहुत बुरा पटकते हैं। हाँ, तो बात क्या हो रही थी न्यून कोण, मैंने ये सब क्यों बताया, इसका एक रीजन है। जो भी बातें यहाँ पे हो रही हैं उनका एक रीजन है, अभी बताता हूँ। इनको मैंने कहा अभी कि एक से अधिक होते हैं ना, ये सब एक का एक होते हैं, लेकिन ये बहुत सारे होते हैं। जैसे देखिए, अगर न्यून कोण की बात करें तो वन डिग्री से स्टार्ट करिए, वन टू फाइव नाइन कुछ भी लेके एट्टी नाइन तक, जितने भी हैं वन टू ऑल, ये क्या है, न्यून कोण है। ये सिंगल नहीं है, एक नहीं है, दो नहीं है, ये पूरे पूरे एट्टी नाइन है। कितने हैं? एट्टी नाइन है। और अगर अधिक कोण की बात करें तो इनकी भी कहानी कुछ वैसे ही है। हम्म? इनकी भी कहानी कुछ वैसे ही है। अधिक कोण ये 91 के बाद स्टार्ट होता है, 179 तक जाता है। ये भी बहुत सारे हैं, ढेर सारे। अगर आप 150 अंश का कोण कहेंगे वो भी अधिक कोण हो गया, 170 अंश का कहेंगे वो भी अधिक कोण हो गया, हाँ? 110 अंश का कहेंगे वो भी अधिक कोण हो गया। ये ऐसे प्रेमी जोड़े होते हैं ना जो एक दूसरे खोपड़ी भात रख के भी कसम खाते हैं, भगवान कसम तुम्हारे अलावा हमारी जिंदगी में ना कोई है ना रहेगा। समझ रहे हो कि नहीं? लेकिन सच तो ये होता है कि उनको छोड़ के बाकी जिंदगी में बहुत कोई होता है। हकीकत है ये। बोलो, सही बोला कि नहीं मैंने? सही बोला ना? लोग दुनिया के सामने हंसते हैं लेकिन अंदर में क्या होता है वो उन्हीं को समझ में आता है। यहाँ पे जो लोग दांत निकाल रहे हैं उनको भी पता है क्या तकलीफ है अंदर से। तो फिलहाल ये क्लास यहीं पे एंड करते हैं। मुझे लग रहा है कि आज का जो क्लास है वो बंद कर देना चाहिए क्योंकि बहुत ओवर हो रहा है। ये टॉपिक कल डिटेल में पढ़ाएंगे, आपको विस्तार से पढ़ाएंगे। हम्म, सबको एक्सपीरियंस बहुत है, कोई बोल रहा है। हाँ, अंदर से हमारे भी एक आत्मा है, एक्सपीरियंस है नहीं हो गया, मतलब था नहीं पहले, बस धीरे धीरे हो जाता है। चलिए तो फिर आज के लिए यहीं पर एंड करते हैं। किसी का कोई सवाल है तो बताइएगा। हाँ, लेकिन संडे को याद दिलाना, वो कहानी जरूर सुनाएंगे क्योंकि एक्सपीरियंस बहुत अच्छी चीज़ होती है, लेना चाहिए, कहीं भी मिले। हाँ, कहीं भी मिले एक्सपीरियंस मिलना चाहिए। जैसे कि मैंने अभी एक लाइनें दिखाया था, कल दिखाया था ना, ये देखिए, ये मैं आपको दो दिन से दिखा रहा हूँ।
ज़िंदगी के बुरे हादसे भी हमें सही रास्ते पर ले आते हैं। ज़िंदगी के बुरे हादसे भी हमें सही रास्ते पर ले आते हैं, इसलिए कभी घबराना नहीं। जो भी लाइफ में होगा सब अच्छा होगा, मान के चलिए सब अच्छा हो रहा है। चलते हैं फिर, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, दिल से thank you जो आप लोगों ने इतना देर देखा कम से कम। उम्मीद है बहुत कुछ सीखा भी होगा, थोड़ा बहुत फालतू बातें भी हुई हैं, ज़रूरी था वो भी। Thank you.